कहानी एक आदमी और उसकी बकरी। वीरेंद्र नामक एक आदमी अपने गांव में एक छोटे से खेत में रहता था। उसके साथ हमेशा एक प्यारी सी बकरी भी थी, जिसका नाम गोपाल था। वीरेंद्र और गोपाल का रिश्ता बहुत खास था। वह दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ खेतों में घूमते थे और उनका साथ देखकर गांव वाले हमेशा हंसते रहते थे। एक दिन गांव में एक मेला आया। वहां लोगों को खुशी खुशी आना था और वीरेंद्र भी गोपाल के साथ मेले की तरफ बढ़ा। मेला में बहुत सारे लोग हंसी मजाक और रंग बिरंगी चीजें देखकर खुश थे। वीरेंद्र ने गोपाल को साथ लेकर मेले के भिंड में जाकर खूब मस्ती की। वहां विभिन्न खेल और नाटक हो रहे थे, लेकिन वीरेंद्र का ध्यान एक बड़े स्थान पर रुका। वहां एक बड़ी सांडी बकरी की प्रदर्शनी थी और उसके साथ कुछ खिलाड़ी एक महारत का प्रदर्शन कर रहे थे। वीरेंद्र की आंखें उस बड़ी सांडी बकरी पर टिक गईं। उसने अपने दोस्तों से कहा, देखो, वह बकरी कितनी शानदार है। हमें भी ऐसी एक बकरी चाहिए। दोस्तों ने हंसते हुए कहा, तुम्हारी बकरी तो बहुत प्यारी है, वीरू। कोई और बकरी लेने की क्या जरूरत है? लेकिन वीरेंद्र ने तैयारी करना शुरू कर दिया। उसने गोपाल को लेकर गांव के बाजार में जाकर बकरी की तलाश करना शुरू किया। वह चर्चा करता रहा और अचानक उसने एक सुंदर सी बकरी को देखा। वह बकरी दिखने में बहुत ही स्वस्थ और स्वस्थ थी। वीरेंद्र ने उस बकरी के मालिक से मिलकर पूछा, यह बकरी कौन सी है? यह कहाँ से आई है? मालिक हंसते हुए जवाब दिया, यह बकरी बहुत विशेष है। इसने गांव में पहले ही कई पुरस्कार जीते हैं। इसका नाम रानी है। वीरेंद्र ने तत्पश्चात रानी को ध्यान से देखा और उसके सुंदरता में बस गया। उसने मालिक से पूछा, क्या यह बकरी बिक सकती है? मालिक हंसते हुए बोले, हाँ, लेकिन यह थोड़ी महंगी है। वीरेंद्र ने अपनी बचत से बचत की और रानी को खरीद लिया। वह बहुत खुश था कि अब उसकी प्यारी बकरी गोपाल के साथ और एक नई दोस्त मिल गई है। वीरेंद्र ने रानी को गोपाल के साथ अपने खेत में ले जाया। वह दोनों बकरियों के साथ मिलकर काम करने लगे। गोपाल और रानी ने एक दूसरे को भी अच्छे से स्वीकार किया और उनका रिश्ता और भी मजबूत हुआ। वीरेंद्र का खेत अब और भी हरा भरा हो गया था। उसका उत्साह बढ़ गया था क्योंकि अब उसके पास दो बेहतरीन बकरियां थीं, जो मिलकर काम करने में मदद कर रही थी। एक दिन गांव के सरपंच ने सुना कि वीरेंद्र के पास एक खूबसूरत सी बकरी है जो अच्छे प्रदर्शन कर रही है।
सरपंच ने उससे मिलकर कहा, तुम्हारी बकरी कितनी खूबसूरत है। हमारे गांव का नाम रोशन करो और गांव के लिए इस बकरी को प्रदर्शन करो। वीरेंद्र ने सरपंच की बात मानी और वह गांव के सभी लोगों के सामने अपनी बकरी रानी को प्रदर्शित करने के लिए तैयारी करने लगा। लोग हेरफेर करके उसकी बकरी को देखते रहे और उन्हें बहुत पसंद आई। गांव वाले ने रानी की शानदारता को देखकर वीरेंद्र को सराहा और गांव का नाम रोशन किया। रानी के कारण गांव को बहुत सारे पुरस्कार भी मिले। इस कहानी से सीख है कि हमें कभी भी छोटी बातों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। कहीं भी, किसी भी स्थान पर हमें हमारी मेहनत और संघर्ष में सफलता मिल सकती है। हमें उच्च स्तर का उत्साह और समर्पण रखना चाहिए ताकि हम हमेशा आगे बढ़ सकें और अपने लक्ष्यों को हासिल कर सकें।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.